हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम मिठाई पाठ के प्रश्न उत्तर करेंगे। सबसे पहला प्रश्न है, किसे खाने में क्या पसंद है? रेखा खींचकर मिलाइए। तो यहाँ पे आपको बच्चों जानवरों के चित्र दिए गए हैं और फिर दूसरी जगह पे क्या दिया हुआ है? दूसरी तरफ आपको खाने की चीजों के चित्र दिए गए हैं। तो आपको ये बताना है कि किस जानवर को कौन सी चीज खाने में पसंद है। ओके बच्चों, तो आप भालू को किससे मिलाओगे? आप भालू को मिला दोगे शहद से। खरगोश को क्या पसंद है? खरगोश को पसंद है गाजर, तो आप खरगोश को गाजर से मिला दोगे। फिर हाथी, हाथी को क्या पसंद है? हाथी को गन्ना पसंद था कहानी के अंदर, है ना, तो आप क्या करोगे? हाथी को गन्ने से मिला दोगे। फिर है गिलहरी, तो बच्चों गिलहरी को कहानी में क्या पसंद था? उसे पसंद था आम, तो आप गिलहरी को आम से मिला दोगे। फिर दो है, नीचे दी हुई वस्तुओं को पहचान कर उनके नाम बताइए और पढ़ने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पे आपको क्या दी गई है? यहाँ पे आपको तीन चित्र दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनका नाम क्या है। तो बच्चों पहला चित्र किसका है? पहला चित्र है गधे का, ठीक है, क्या है? गधा। फिर दूसरा चित्र किसका है? वो है मिठाई का। और तीसरा क्या है? तीसरा है हाथी। अब प्रश्न तीन है, इस कहानी में कौन कौन से जानवर हैं? किन्हीं तीन जानवरों के नाम लिखिए। आपको क्या करना है? आपको कहानी के अंदर जितने भी जानवर दिए गए थे, नाम आपको बताया गया था, आपको उनमें से तीन जानवरों के नाम लिखने हैं। तो आप किस किस का नाम लिख दोगे? आप लिख दो भालू, हाथी और गधा। अब पेज नंबर थर्टी थ्री पर है, सही या गलत वाक्यों के सामने सही का चिन्ह लगाकर बताइए। तो आपको यहाँ पे वाक्य दिए गए हैं, आपको बताना है बच्चों कि सही वाक्य कौन सा है और गलत वाक्य कौन सा है, ठीक है। और आपको उसको बताने के लिए क्या करना है? टिक का निशान लगाना है। पहला है, गधे ने बिल्ली की बात मान ली, तो ये वाक्य ठीक है, है ना, सही है, तो आप सही पे टिक लगा दोगे। फिर है, खरगोश ने आम खाने को कहा, तो ये वाक्य गलत है, तो आप गलत पे टिक लगा दोगे। फिर है, हाथी ने कुछ नहीं कहा, तो हाथी ने तो कहा था, क्या कहा था? उसने गन्ने को खाने के लिए कहा था, है ना, तो आप यहाँ पे गलत पे टिक लगा दोगे। फिर है, सभी ने गधे की सहायता करने का प्रयत्न किया, तो सब क्या कर रहे थे? सब गधे की मदद करना चाहते थे, है ना, तो मदद कर रहे थे उसकी, तो ये वाक्य क्या है? ये सही है, तो आप इस पे सही पे टिक लगा दोगे। फिर है, शब्दों का खेल, नीचे दी गई कविताओं को पढ़िए। यहाँ पे आपको दो कविताएं दी गई हैं जिनका आपको पढ़ना है। पहली कविता है, ईख खेत में बोली, अपने पास वाली ईख से मेरे ऊपर क्यों गिरती हो, खड़ी रहो ना ठीक से। और दूसरी कविता क्या है? दूसरी है, इमली की डाल पर बैठी थी चिड़िया, खा रही थी इमली, देख रही थी मुनिया। तो ये आपकी दोनों कविता हैं। अब है खोजे जाने। अपने घर के आसपास अपने परिवार के लोगों के साथ घूमिए। आपको क्या करना है? आपको अपने परिवार वालों के साथ अपने घर के आसपास घूमना है। छोटे छोटे कीड़ों, मकोड़ों, जानवरों को देखिए। आपको किन को देखना है? आपको छोटे छोटे कीड़ों को देखना है, मकोड़ों को देखना है, जानवरों को देखना है। वे क्या करते हैं, क्या खाते हैं, कितने अलग अलग रंग के हैं आदि विशेषताओं पर ध्यान दीजिए। आपको क्या देखना है? आप इस, आपको इस चीज पर ध्यान देना है कि वो क्या खाते हैं, किस किस रंग के होते हैं और वो क्या काम करते हैं, ठीक है। फिर है घर आकर इनके चित्र बनाइए और कुछ शब्द भी लिखना चाहें तो अवश्य लिखिए। आपको क्या करना है? आपको अपने घर पर आके इनके चित्र बनाने हैं और फिर आपको उनके बारे में थोड़ा सा लिखना भी है। अगले दिन कक्षा में सभी के साथ साझा कीजिए और फिर आपको नेक्स्ट डे क्या करना है, अपनी क्लास के अंदर इसको सबको दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों मैंने दो जानवरों के, सॉरी एक जानवर है और एक क्या है, एक छोटा सा कीट है, उसके बारे में मैंने लिखा है, ठीक है। तो पहला है कि है गधा। तो गधा के बारे में हम लिख देंगे, गधा स्लेटी रंग का होता है और ये बोझा ढोने का काम करता है। तो गधा किस कलर का होता है? गधा जो है वो स्लेटी रंग का होता है, मतलब ग्रे कलर का होता है। और ये क्या करता है? ये बोझ ढोना, मतलब ये भारी भारी सामान को उठाता है। फिर है मधुमक्खी भूरे और पीले रंग की होती है और ये शहद बनाती है। तो बच्चों मधुमक्खी कैसी होती है? वो भूरे और पीले रंग की होती है और वो क्या बनाती है? वो शहद को बनाती है। आप यहाँ पे और भी जानवर, कीड़े मकोड़े, ठीक है, इन सबको आप यहाँ पे और ऐड कर सकते हो। मैंने बस दो का ही लिखा है। आपका पाठ खत्म होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। और बच्चों प्लीज बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।